नीतीश कुमार चौदह सालों में patna university को सेंट्रल यूनिवर्सिटी का दर्जा नहीं दिला सके, लेकिन महज दो माह पहले जदयू में आए प्रशांत किशोर ने नीतीश की पार्टी को patna university स्टूडेंट यूनियन के चुनाव में बड़ी कामयाबी दिला दी। यही वजह है कि प्रशांत किशोर और पीके चुनावी खेल के माहिर खिलाड़ी माने जाते हैं। वो बाजी पलटना जानते हैं। पीके ने बिहार विधानसभा के चुनाव में एक नारा गढ़ा था, बिहार में बाहर है फिर नीतीश कुमार है। पीके का वह नारा हिट हुआ और नीतीश ने महागठबंधन के मुख्यमंत्री के तौर पर सत्ता में नई पारी शुरू की। पीके बाद के दिनों में नेपथ्य में चले गए। नीतीश महागठबंधन से हटकर एनडीए में सट गए, लेकिन patna university को सेंट्रल यूनिवर्सिटी का दर्जा दिलाने का सवाल जहां का तहां खड़ा है। नीतीश की चिरौरी का भी पीएम नरेंद्र मोदी पर असर नहीं हुआ। patna university छात्र संघ चुनाव में सेंट्रल यूनिवर्सिटी का मुद्दा गरमाने से पहले ठंडा हो गया, क्योंकि पीके खुद मुद्दा बन गए। उनके आगे सारे मुद्दे फेल हो गए। जानकारों का कहना है कि ऐसा जानबूझकर किया गया है ताकि छात्रों का ध्यान कैंपस के असली सवालों से भटक जाए, सरकार और सरकारी पार्टी के उम्मीदवार सवालों के घेरे में न आए। पटना विश्वविद्यालय छात्र संघ चुनाव के नतीजे प्रशांत किशोर की बाजीगरी बयां कर रहे हैं। PUSU के अध्यक्ष पद पर छात्र जदयू का कब्जा हो चुका है, साथ में कोषा अध्यक्ष की कुर्सी भी मिल गई है। PUSU चुनाव में मिली कामयाबी को भुनाने की कोशिशें शुरू हो गई हैं। इसे छात्र युवाओं में नीतीश कुमार की लोकप्रियता के तौर पर पेश किया जा रहा है। जदयू के प्रवक्ता और एमएलसी नीरज कुमार ने कहा कि पीयू में हमें मिली कामयाबी नीतीश कुमार के शैक्षणिक सुधार के कार्यक्रमों का नतीजा है। जहां तक रणनीति और रणनीतिकार की बात है तो चुनावों में पार्टियां रणनीतियां बनाती हैं और रणनीतिकार का सहारा भी लेती हैं। विरोधी हो या समर्थक, सबकी जुबान पर प्रशांत किशोर ही हैं। विरोधी उन पर पैसा और पावर के दुरुपयोग का आरोप लगा रहे हैं तो समर्थक छात्र जदयू को जीरो से हीरो बनाने वाला सफल रणनीतिकार बता रहे हैं। जदयू प्रवक्ता नीरज कुमार पैसे और पावर के इस्तेमाल के आरोपों पर सवाल खड़े करते हुए कहें कि अगर पैसे और पावर से ही हमें कामयाबी मिली है तो एबीवीपी के तीन उम्मीदवार कैसे जीत गए। पटना विश्वविद्यालय की छात्र राजनीति में लंबे समय तक सक्रिय रही सीनियर जर्नलिस्ट निवेदिता झा चुनाव के नतीजे को अलग नजरिए से देखती हैं। उन्होंने कहा, मौजूदा राजनीतिक माहौल में पटना विश्वविद्यालय छात्र संघ के चुनाव में वामपंथी संगठनों के प्रत्याशियों का बुरी तरह पराजित होना चिंता की बात है। इसके लिए केवल पैसे और पावर के इस्तेमाल को दोषी नहीं ठहराया जा सकता। वामपंथी संगठनों को अपनी गलतियों पर विचार करना होगा। लेफ्ट और डेमोक्रेटिक संगठनों को उम्मीदवार चयन से लेकर गठबंधन बनाने में हुई गलती का खामियाजा उठाना पड़ा है। पटना से बिफोर प्रिंट की रिपोर्ट। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।